नमस्कार दोस्तों मैं अविनास कुमार जेस एस्टो बास्तू का फाउंडर आज एक नए नमर के साथ आपके सामने पर्स्तूत हुआ हूँ पिछले वीडियो में मैंने आपको एक से लेके पांस नमर तक के बारे में आपको जानकारिया मैंने दी थी कि नुमरोलोजी में इसका क्या-क्या महत होता अंक सास्त्र में एक नमर से लेके पांस नमर के क्या-क्या महत है क्या-क्या अच्छी चीज़े हैं क्या-क्या उनकी बुरी चीज़े हैं आज हम लोग बात करेंगे च्छे नमर सिक्स आज की जवाने में नमर सिक्स होना सभी के सीघ्टयूं देलिए बहुत ही आविश्क है जिदि इजनकी ग्रेड्थ में नम्र six है उनके तो बले-बले भगवान ने उन्हें गिप्त दिया है आप वो नम्मा जिनके ग्रेड्थ में नम्र six नहीं है तो वह अप unlimited अपने उस नम्मर की कम्म को पूरा करने के इसलिए शुक्र महराज को खुस करें क्योंकि नम्मर सिक्स सुक्र जी का नम्मर है शुक्र देपता का नम्मर है शुक्र देपता शुक्र ग्रह हमारे नौ ग्रहों में से सबसे चमकिला गरह कहलाता है शुक्र गरह इसलिए नम्मर शिक्स हमारे लगजडी को बताता है शिक्स हमारे ऐसो अराम को बताता है शिक्स हमारे धन दौलत को बताता है दोस्तों तो किनकी नम्मर शिक्स हो सकती है वैसे बैक्ति जिनका जन किसी भी महने के छे ताड़ी को 15 ताड़ी को 24 ताड़ी को हुआ है तो उनका प्रश्णाल्टी नम्मर छे ड्राइवर नम्मर छे मुलांक नम्मर छे कहलाता है वैसे बैक्ती बहुत ही जादा एक्ट्रेक्टिव रहते हैं वैसे लोग अपने पडिवार में सबसे जादा सुन्दर दिखते हैं वैसे लोग जिनका personality नमर छे आता है वैसे बैक्ती, food lover भी होते हैं, खाने के बहुत सकीन होते हैं, नहीं तो खाना बहुत अच्छा बनाते हैंगे दोस्तों, जिनका personality नमर छे आता है, उन्हें nature से भी बहुत ज्यादा लव होता है, हील स्टेशन, समुंद्री इलाका, अच्छे अच्छे घुमना इन्हें बहुत अच्छा पसंद आता है, जिनका personality नमर छे आता है दोस्तों, वैसे लोग opposite gender attract होते हैं, क्याको उनका aura magnetic होता है, उनके personality attractive होते हैं तो इसलिए opposite gender बहुत ज्यादा उन पर फिदा होते हैं, चाहे हो लड़का हो या लड़की है, लड़की लोग ज्यादा आकर्शित होंगे, लड़की का personality नमर छे आ रहे हैं तो लड़की लोग ज्यादा आकर्शित होंगे, इसलिए आप देखे होंगे, कि personality नमर छे ज्यादा तर आपको film industry वाले, modeling वाले, artist, dancer, कवी लोग में ज्यादा पाया जाता है दोस्तों, यदि नमर छे आपके grid में आ रहा है, personality से नमर छे आप में आ रहा है, तो बहुत ज्यादा सम्भावना है more affair की भी, तो सला दूँगा कि भाई अपने partner के साथ loyal रहो, नहीं तो बहुत ही खराब जिन्दगी बितेंगे आपके, नमर छे में एक और अच्छी चीज़े होते हैं या बुरी चीज़े आप जो कहना मान सकते हो, बहुत ही ज्यादा manipulative लोग होते हैं, जुगारू लोग होते हैं, वो अपने काम निकालने के लिए मेनिपुलेट करेंगे आपको, जब काम निकल जाएगे तो आप कौन मैं कौन, खास कर महलाओं में, लड़कियों में यह उनका personality नमर छे आता है, तो अधिकांस था यह prominent है कि वो love marriage करेंगे, किसी कारण बस यदि वो marriage के लिए मान भी जाती तो अपने parents, अपने माता, पिता के सामने एक सर्थ रखेंगे कि मैं लड़के को देखूंगी, मैं लड़के से बात करूंगी, मैं लड़के से मिलूंगी, मुझे पसंद आये, मै तब ही उनसे साधी करूंगे, जिन बच्चे बच्चियों के अधिर personality नमर छे आता है, parent को मैं इसला देता हूँ, ज्यादा प्रॉर्मेंट चांस है love marriage की ही, वो लड़के के, घर बार, रहन सान, खान पान पता कर लें, उसके बाद ही उनकी marriage करवाएं, नहीं तो साधी के ब marriage life में परिशानी आएगी, एक और चीज देखी गई है, खास कर लेडिज में, महलाओं में, यदि उनका जन किसी भी महने के 24 तारी को होता है, 24 दो और चार से मिला होता है, दोनों क्या anti combination है आपको, दो चार को अपना दोस्त नहीं मानता है, चार तो दो को दोस्त मानता है, लेंकि दो चार को दोस्त नहीं मानता है, तो relationship में issue आने की ज़्यादा सम्मावना होती है, और ऐसी वईसी relationship नहीं, ये court घिच के ले जाती है relationship, यदि हम profession की बात के नम्मर 6 से, मैं पहले भी बताया हूँ, अभी बताना चाहता हूँ कि profession मैं हमेशा, ये आप लोग भी हमेशा destiny नम्मर से देखें, यदि जिनका destiny नम्मर 6 आता है, उन्हें मैं professions के लिए मैं बोलूँगा, film industry में जाए, modeling में जाए, singing, dancing, glamour के दुनिया में आप जाए, ज्यादा success होंगे, restaurant खोल सकते हैं आप, pub खोल सकते हैं, डिस्को खोल सकते हैं, आप cinema hall भी खोल सकते हैं, उसमें आप ज्यादा success होंगे, दुकान ही खोलें तो branded दुकान खोलिए, अच्छे अच्छे बड़े बड़े company को showroom खोलिए, यदि आप जोनरी के छेत में जाना चाहते हैं, तो सोने के आपको ज्यादा सफलता मिलेगी आपको, कुछ सला इसमें मैं कुछ देना चाहता हूँ, अपने खर्चे पर नियंदरन रखें, नहीं तो बुरापा में आपको दिक्कत आएगा, साथ में दुसरे पर विश्वास ना रखें, आपको धोका मिलने की समावना ज्यादा बने कर जाती है, यदि हम लखी नमर के बात करें, तो परिश्णाल्टी नमर दोंन नम सा सबसे लगी नम्र यह होता है, आप वहीशे लोग से दोस्ती करें जिनका परस्टनाल्टी नमर छे आ रहा है आप वहीशे लोग से बिजनस करें जिनका परस्टनाल्टी नमर छे आ रहा है आप वहीशे लोग को पार्टनर बनाए मैरेज करें जिनका परस्टनाल्टी नमर छे आ रहा है आपकी जिंदगी मे बल्ले बल्ले रहेंगे, कभी भी आपको हानी नहीं मिलेगी, परिसानी नहीं मिलेगी आपको दोस्तों, छे के अलावा, छे के अलावा एक नम्मर भी आपके लिए लखी नमर होता है, पांच नम्मर भी आपके लखी होता है, और साथ नम्मर भी आपके लखी होता है, इसमें मैं एक सला देना चाहता हूँ आप गाठ बान के रख लिजी नम्मर तीन से दूर रहें नम्मर तीन को अपने आस पास भी ना भटकने दें नहीं तो 36 कहा करा हो जाएगा वो आपके के प्रोफेशन लाइफ हैल्थ लाइफ रिलेसंसिफ लाइफ केरियर लाइफ सब को चौपट कर देगा क्यों अंतर किया नम्मर त्री गुरू हैं नम्मर शिक्स भी गुरू अंतर किया के नम्मर ती देवताओं के गुरू हैं नम्मर शिक्स दानवों के गुरू हैं ऐसो एर की कलर वाइट उजले जदी आपको इंपोर्टेंट बिजनस डील में जा रहे हैं आप कोई इंटर यू देने जारे है आपका कोई इंपोर्टेन्ट third अ-चयर में कोशुस करें उज्ला कपरां पहने के जाएं उजली टी Kaita पहन के जाए आपको शपलता मिलेगी और हमेशा अपने पर्स में अपने जेब में वाइट कलर के रुमाल रखें बहुत ही अच्छा आपके लिए रहेगा यदि हम लोग एक चीज और कहना चाहता हूं दोस्तों इसमें लास्ट है परस्टनाल्टी नम्मर छे में एक और खूबी भी होती है इसको आप खूबी कहें या कुछ और जूट बहुत सफाई से बोलते हैं जूट बोलने की कला इनमें अध्भुत रहती है कैसे जूट बोलना है कहा जूट बोलना है इनको ये गुन आता है चूट इतने सफाई से बोलेंगे कि सामने वाला फकर भी ने पाएगा इसे इसलिए कहा जाता कि ये लोग जूटे भी होते हैं लायर भी होते हैं आप देखा कि नम्मर सिक्स हमारे जीवन में बहुत सारी अच्छी चीजे भी दी हैं कुछ खराब चीजे भी दी है यदि हम लोग इसकी हेल्थ के बारे में बात करें तो हेल्थ में गले की परिसानी बीपी की परिसानी मुटापा, डाविटीज, इत्यादी की संभावना ज्यादा बनी रहती है तो इह सला दी जाती कि अंकुरित अनाज खाए दही को अपने डाइट में सामिल करें तो आपके हेल्थ ठेक रहेगी और एक्सरसाइज करें खाना को कोशिस करें कि ज्यादा अस्पाइसी खाना ना खाए, लाइट खाना काए लेकिन आपका तो नम्मर छे है भगवान ने आपको नम्मर छे देके भेजा है आपका जो रुझान रहेगा अस्पाइसी खाने पर रहेगा यदि आप इस पर कावू पार लेते तो आपके हेल्थ अच्छी रहेगे तो चिली फिर आगे मिलते हैं अगला नम्मर साथ जो अगले वीडियो में आएगा आसा है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी यदि आपके घर में आपके आसपरोस में आपके माता पिता भाई बहन चाचा चाची मामा मामी ताई ताउ जिनका परिशनालिटी नम्मर सिक्स आ रहा है उन्हें ये वीडियो सेर करें कि वो भी अपने नम्मर सिक्स के परिशनालिटी के बारे में जान सकें रादे रादे जैमाता